पिंपल्स की समस्या ने तो आजकल सबको हैरान करके रखा है। बहुत बार ऐसा होता है कि नॉर्मल फेस होता ही नहीं है, थोड़े न थोड़े बॉइल्स आते हैं या पिंपल्स आते हैं और फिर बच्चों का मन मुरझा जाता है। उन्हें लगता है कि स्किन एकदम जेंटल होनी चाहिए, मुलायम होनी चाहिए, लेकिन ये पिंपल्स आने लगते हैं। तो उसके लिए नियमित रूप से दो तन्वी शता अगर आप सवेरे शाम लेते हो तो ये पिंपल्स की तकलीफ न हो, इसके लिए फ़ायदा होता है। अगर पिंपल्स की तकलीफ होती है तो फिर उसके लिए दो तन्वी शता, दो तन्वी ज्येष्ठा और एक वातशांति लेना है और पिंप, पिंपल टोन पाउडर जो अपनी है उसका एक चम्मच पाउडर पानी में मिला के फेस पैक हफ्ते में एक या दो बार चेहरे को लगाना है, दस मिनट बाद धोना है और पपई जॉय लोशन या कुकुम्बर जॉय लोशन से फेस वॉश करना है। और जिनमें पीरियड्स के टाइम ज़्यादा पिंपल्स आते हैं या जब भी पिंपल्स ज़्यादा आने लगते हैं तभी अगर दो दो चार चार तन्वी शता आप वापस लेते हैं तो वो जल्दी आने का जो फ्रीक्वेंसी है वो कम हो जाता है, पिंपल्स ज़्यादा नहीं आते और आने के बाद वो जो दाग रह जाते हैं वो भी न रहे, इसके लिए इसका फ़ायदा होता है। तो तन्वी शता नियमित रूप से लेने से पिंपल्स की जो तकलीफ़ है वो न हो, इसके लिए भी फ़ायदा होता है। रोज़ दो तन्वी शता लेके आपको ये महसूस होगा। अगर ज़्यादा तकलीफ़ है तो दिन में दो बार लीजिए, नहीं तो एक बार भी काफ़ी है। ज़रूर ये उपचार करके हमें आपका रिजल्ट बताइए।